नमस्कार आप देख रहे हैं बिहार तक और आपके साथ मैं होरचाश शर्मा क्या बिहार में संस्कृत का इसलामी करन हो रहा है? ये सवाल केंद्रिय मंत्री गिरिरास सिंग ने उठाए है दरसल केंद्रियमंत्री और बीजेपी नेता गिनरा सिंग ने बिहार के सरकार स्कूल में संस्क्रीट की परिक्षा में स्लाम से जुड़े सवाल पूछे जाने को लेकर कड़ी आपत्ती दर्च की और इसे बिहार में संस्क्रीत का इसलामी करन कहा है कि पूरा मामला बिहार के सरकार स्कूल में नौवी कक्षा में संस्क्रीत की परिक्षा में इसलाम से जुड़े कई सवाल पूछे जाने को लेकर जुड़ा हुआ है दरसल केकी पाठक ने जब से शिक्षा विबाग में अपर मुक्य सचीर कापत संभाला तब से वो कई तरह के नए प्रयोग कर रहे हैं और इसी कड़ी में उन्होंने आदेश दिया कि बिहार के सरकार स्कूल में पढ़ रहे बच्चों को अब हर महीने परिक्षा देनी होगी इसी कड़ी में गुरुवार को नौवी कख्षा में संस्कूल की परिक्षा होई जिसमें इसलाम से जुड़े कुछ सवाल पूछे गए दस सवाल कम से कम पूछे गए जिसको लेकर अब बवाल खड़ा हो गया है अब आपको बताते कि वो सवाल क्या है जिससे बवाल हो गया ये वो सवाल है जो संस्क्रीत की परिक्षा में पूछे गए पहला सवाल इफ्तार क्या होता है दूसरा रोजा किस समय खोला जाता है क्या देखकर खोला जाता है तीसरा पीतरा किसे कहते है चौथा ईद में क्या-क्या पक्वान बनता है पांचवा ईद कैसा पर्व है छट्था जोखात किसे कहा जाता है साथवा मुसलमान का सरवुत्तम पर्व कौन सा है आठवा ईद में कौन सा पक्वान प्रसिद है नौवा ईद में क्या-क्या होता है दसवा ईद पर्व क्या इसलामी करन हो गया है विहार के सरकारी स्कूलों में संस्क्रीत की परिक्षा में पूछे गए इसलाम पर सवाल एक प्रश्ण में ऐसे दस सवाल पूछे गए अब ये गिदरार सिंग का जो पोस्ट है वो सामने आया जिसके बाद से अब लगतार सवाल उठ रहे हैं और विहा करन्द कर दिया गया है अब आपको इस मुद्धे पर क्या कुछ कहना है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए बिहार की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे हैं बिहार तक